Elvish Yadav अपने फैंस के दिलों पर राज करते हैं। वो जब बिग बॉस ओटीटी दो में बतौर वाइल्ड कार्ड बनकर आए थे तो पहले ही हफ़्ते में फैंस ने उन्हें सबसे ज़्यादा वोट्स देकर अभिषेक मल्हान के ऊपर नंबर एक पोजीशन पर पहुँचा दिया था। वाइल्ड कार्ड में आने के बावजूद उन्होंने अपने मज़बूत व्यक्तित्व से सिर्फ़ फैंस का ही नहीं, बल्कि कई सितारों का भी दिल जीता। वो सोलह सीज़न के बाद पहले ऐसे वाइल्ड कार्ड एंट्री आए, जिन्होंने बिग बॉस की ट्रॉफी जीतकर इतिहास रचा। लेकिन ये बात शायद ही आप जानते होंगे कि ट्रॉफी जीतने से पहले ही Elvish Yadav एक बड़ा रिकॉर्ड बना चुके हैं। Elvish Yadav को फैंस का कितना प्यार मिला, उसकी साक्षी तो हम सब हैं। सोशल मीडिया हो या बॉस मीटर, उनके चाहने वालों ने रोड पर आकर यूट्यूबर के लिए वोट अपील की। अब हाल ही में Elvish Yadav का एक वीडियो इंटरनेट पर वायरल हो रहा है, जिसमें वह अपने फ्रेंड्स को ये बताते हुए नज़र आ रहे हैं कि जैसे ही पूरा शो खत्म हुआ, जियो की हेड ने उन्हें बताया कि 15 मिनट में उनके लिए 280 मिलियन वोट्स आए हैं। आपको बता दें कि सिद्धार्थ और आसिम ने भी सबसे ज़्यादा वोट्स का रिकॉर्ड बिग बॉस 13 में बनाया था, लेकिन सिर्फ़ 15 मिनट में 280 मिलियन वोट्स के साथ Elvish Yadav ने एक नया रिकॉर्ड कायम किया है। इतने ज़्यादा वोट्स पाकर जहाँ 26 साल के Elvish Yadav फूले नहीं समा रहे हैं, तो वहीं सोशल मीडिया पर उनके फैंस प्यार लुटाने से पीछे नहीं हट रहे हैं। एक यूज़र ने कमेंट करते हुए लिखा, सिस्टम है अपने भाई का। दूसरे यूज़र ने लिखा, भाई आप हैरान मत हो, आपका सिस्टम है ये तो होना ही था। आपको बता दें कि Elvish Yadav के साथ विनर बनने की रेस में अभिषेक मल्हान और मनीषा रानी भी शामिल थे। अभिषेक शो के फ़र्स्ट रनअप बने तो वहीं मनीषा रानी सेकंड रनअप बनी।
मैं अंदर गया तो जो जियो की हेड है जिसका पूरा ये शो है जो चलाती है मालिक जो है उन्होंने बोला कि आपको पता है पंद्रह मिनट में कितने वोट्स आए आपको? मैंने बोला कितने वोट्स आए? दो सौ अस्सी मिलियन।
तो
मैंने बोली क्या? दो सौ अस्सी मिलियन?
हाँ।
कह रही यस टू एट ज़ीरो मिलियन।
पंद्रह मिनट में।
और सुनो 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 सुनो।
सिक्सटी सेवन मिलियन लाइव देख रहे थे।